वोकल ऑन करूं?
जान करा तेरी होके मरा जिंद जान करा।
हीरिए हीरिए आ। मैं सिंगर नहीं हूँ, वीडियो में बने रहिए। आज हम लोग सीखने वाले कि किस तरीके से आप ऐसा कवर सॉन्ग तैयार कर सकते हो बहुत आसान तरीके से। सो, स्वागत है गाइस मेरे यूट्यूब चैनल में F L studio with Kurfaat में, जहां पे आज आप सीखने जा रहे हो कि आप किस तरीके से F L studio के अंदर एक प्रोफेशनल कवर सॉन्ग तैयार कर सकते हो, वो भी बहुत आसान तरीके से। I hope आपने मेरा तेरे वास्ते वाला जो था कवर सॉन्ग, जो कि बिगिनर tutorial था कवर सॉन्ग का, आपने उसे देख रखा होगा। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद आप उसे भी देख लेना, क्योंकि उसमें मैंने थोड़ी सी बेसिक्स बता रखी है कवर सॉन्ग से रिलेटेड, जैसे कि कॉर्ड्स बनाना, हल्का फुल्का मेलोडी बनाना। आज का जो टॉपिक है वो भी कवर सॉन्ग पे ही है, लेकिन प्रोफेशनल कवर सॉन्ग कैसे तैयार करेंगे आज हम लोग वो सीखेंगे। एक बात और आपको हम बताना चाहते हैं, यहाँ पे आपको दो F L studio दिख रहा होगा, दिख रहा है स्क्रीन पे। तो ये है आपका F L studio इक्कीस जो हम लोग चला रहे हैं, और ये भी है F L studio इक्कीस, लेकिन बीटा वर्जन अभी है, ठीक है। तो F L studio इक्कीस का एक अपडेटेड वर्जन आ रहा है, देखिए हम आपको दिखा देते हैं। अगर आप सॉफ्टवेयर खरीदते हो तो बहुत अच्छी बात है, उसमें आपको ये सब चीज मिलेगा। यहाँ पे देखो साउंड्स वगैरह मिलेंगे, प्लस में आप फ्री में मास्टरिंग कर सकते हो बिना किसी भी मतलब प्लगइन को लगाए। डायरेक्ट यहाँ पे आपने क्लिक किया और डायरेक्ट ये मास्टर हो जाएगा। इतना अच्छा अच्छा फीचर देता है F L studio, मतलब अब दे रहा है, अब दे रहा है, अब मानना पड़ेगा F L studio भी लॉजिक प्रो से कम नहीं रहेगा। जैसा लॉजिक प्रो है वैसा ही ये भी अब बनने वाला है, ठीक है। तो ये तो बीटा वर्जन है, I know बहुत लोग के पास अभी बीटा वर्जन नहीं होगा, तो हम लोग जो F L studio का जो वर्जन था ओरिजिनल, हम लोग फिलहाल अभी उसी को चलाएंगे। तो F L studio इक्कीस हम लोग पहले खोल लेते हैं। बात करें प्रोफेशनल कवर सॉन्ग बनाने की, देखिए सबसे पहले हम आप लोग को कुछ गाइड कर देते हैं बनाने के पहले, क्योंकि डायरेक्ट बनाना शुरू करेंगे तो वो आपका कंफ्यूजन रह जाएगा। आप कैसे कर लेते हैं, जब हम करने आते हैं तो हम लोग का नहीं होता है, ठीक है। तो कुछ चीज गाइड कर देते हैं। पहला, जब भी कवर सॉन्ग बनाइए कोशिश करिए कि सेम टू सेम थोड़ा सा रिदम चले, हल्का फुल्का मेलोडीज भी सेम चले, ठीक है। मेलोडी सेम ना चले तो चलेगा, बट जो सॉन्ग का स्ट्रक्चर है उसको मत बिगाड़िए, ठीक है। अगर आप कवर माशअप कर रहे हैं जिसमें दो तीन गाना का आपने बना रखा है, जैसे गुलाबी आंखें, नशे सी चढ़ गई, सबको एक साथ मिला दिया और एक कवर तैयार कर दिया चार पांच गाने का, तब आप स्ट्रक्चर को चेंज कर सकते हो। तो अगर आप सिंगल कवर सॉन्ग बना रहे हो then I will recommend कि गलती से भी उसके स्ट्रक्चर को चेंज मत करिए। अगर आपको अपने कवर सॉन्ग को वायरल कराना है तो उस साउंड को बार बार सुनाओ जो चीज़ वायरल हो चुका है ऑलरेडी, ठीक है। वो स्ट्रक्चर लोगों के दिमाग में बैठ जाता है और लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि वैसा ही कुछ सुनाई दे अगर ऐसा गाना है तो, ठीक है। तो देखिए हम दिखाते हैं आपको। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, गाना को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो पहले मैं एप्लीकेशन खोलूंगा, मतलब वेबसाइट खोलूंगा कॉर्डिफाई, ओके। तो मैंने कॉर्डिफाई को ओपन कर लिया और मेरे को गाना बनाने के लिए ऑफकोर्स कॉर्ड्स चाहिए होगा, इसलिए मैंने देखिए बोला अगर आपको नहीं पता है कि किस तरीके से मतलब आपको करना है, कॉर्ड्स बनाना है, तो प्लीज़ मैं रिकमेंड आपको फिर कर रहा हूँ, मेरा पिछला वाला tutorial देख लो, तेरे वास्ते वाला, उसमें आपको बताया गया कि कवर सॉन्ग का आप कैसे बना सकते हो कॉर्ड्स वगैरह, ठीक है। लेकिन मैं आज इसमें भी गाइड कर दूंगा। अब तो सर्च करें अगर गाना, तो एक हीरिए करके गाना है, ओके। ये देखिए हीरिए करके गाना, ओके, तो ये रहा गाना, इसमें रहेगा कॉर्ड। तो हो सकता है कि मैं इस गाने को म्यूट रखूँ, नहीं तो मेरे को कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा, ठीक है। तो मैं सुन लेता हूँ खुद से पहले कि कहाँ पे कौन सा पार्ट है, बाकी मैं फिर गुनगुना के करूँगा। सबसे पहला काम जो मैं यहाँ करने जा रहा हूँ उसे मैं ट्रांसपोज कर दूंगा। ए है ना, तो इसको मैं कर दूंगा ए शार्प, ठीक है, या तो बी फ्लैट, या तो इसे हम लोग बी कर देते हैं, सीधा सीधी बी कर देते हैं। इससे मेरे को कॉपीराइट नहीं आएगा अगर मैं गुनगुनाऊंगा, म्यूजिक बनाऊंगा तो, ठीक है। एक बार प्ले कर लेते हैं।
हीरिए हीरिए आ, हीरिए हीरिए आ।
ओके, मैं इसे ओरिजिनली कॉर्ड्स में बना रहा हूँ। छोड़ो यार कॉपीराइट क्या हो जाएगा, थोड़ा सा ज़्यादा कमा लो कम कमा लो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कम ही कमा लो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और एक बात और मैं आप लोग को thank you बोलना चाहूँगा क्योंकि मेरे को एकदम बिलीव नहीं हो रहा है, ये मेरा न्यू यूट्यूब चैनल है और आप लोग के वजह से मेरे को एक चीज़ मिला है। ये देखिए, ये जो मैंने कान में लगा रखा है, यहाँ पे देखो, पता नहीं स्क्रीन तक ले जा पाऊँगा कि नहीं। ये है D T nine ninety pro, जो कि स्टूडियो क्वालिटी हेडफोन होता है, मिक्सिंग मास्टरिंग के लिए बहुत अच्छा हेडफोन है। ये एक ओपन हेडफोन है, ठीक है। इसमें आप मिक्सिंग मास्टरिंग बहुत अच्छे से कर सकते हो, रिकॉर्डिंग नहीं लेकिन मिक्सिंग मास्टरिंग बहुत ही अच्छा आप कर सकते हो। तो इसके लिए thank you so much, आप लोग का प्यार, आप लोग का सपोर्ट, जिसकी वजह से मैं हिम्मत भी कर पाता हूँ ऐसा वीडियो बनाने के लिए। ऐसे ही अपना प्यार मुझ पर बनाए रखिए। चलिए अब देखते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम लोग को करना होगा कॉर्ड प्रोग्रेशन तैयार। तो हम लोग गाने को सुन लेते हैं।
हीरिए हीरिए आ,
ओके, यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं एफ शार्प माइनर हमारा पहला कॉर्ड है, देखिए।
हीरिए।
तो हीरिए हीरिए, मैं सिंगर नहीं हूँ अगेन, ठीक है। तो पहला कॉर्ड लगेगा हीरिए में एफ शार्प माइनर, और इसका टेम्पो भी चाहिए अपने को गाने का। तो गाने का टेम्पो ये रहा एक सौ तीन। टेम्पो मतलब क्या हो गया, बी पी एम, यानी बीट पर मिनट, यानी कि गाने का रफ्तार, गाने की स्पीड, ठीक है। तो एक सौ तीन पे हम लोग पहले इसे सेट कर देते हैं। टेम्पो को हमने कर दिया एक सौ तीन पे सेट। ओके, then उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, पहला कॉर्ड लगाएंगे। पहले सबसे पहले कॉर्ड प्रोग्रेशन को आप तैयार करो, ठीक है। तो मैंने पहले कॉर्ड प्रोग्रेशन तैयार करना है, तो पहला एफ शार्प माइनर है, ठीक है। तो सिंपली मैं कोई भी पियानो ले लूँगा, एफ एल कीज़ ले लेता हूँ, ठीक है, जो ईजी रहे बनाने में। इसका पैच मैं ले लेता हूँ डार्क पियानो प्रीसेट का। ओके, पहला कॉर्ड हम लोग ड्रॉ करने जा रहे हैं एफ शार्प माइनर। तो एफ शार्प अपना ये काला वाला नोट है, यहाँ पे आपको लिखा हुआ भी मिलेगा, देखिए एफ शार्प। तो अब माइनर कॉर्ड बनाना है तो मैंने आपको क्या फॉर्मूला बताया था, सिंपल जीरो थ्री सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जीरो है एफ शार्प। जैसे मान लीजिए आपको रूट नोट रखना होगा, अगर आपको कोई बोलेगा एफ शार्प माइनर का रूट नोट क्या होगा तो एफ होगा, जी मेजर का रूट नोट क्या होगा तो जी होगा, ई मेजर का रूट नोट क्या होगा तो ई होगा, ठीक है। तो उसके मतलब कॉर्ड्स में ही नाम उसके रूट नोट का रहता है, ठीक है। तो एफ शार्प माइनर का रूट नोट आपका क्या हो गया, तो एफ शार्प हो गया। तो आप क्या करिए, इस रूट नोट को आप जीरो मान लीजिए। तो हमने मान लिया इसे जीरो, then हमें ड्रॉ क्या करना है, zero three seven minor chord बनाने के लिए। कंफ्यूज मत होइए, बहुत ही सिंपल है।
जीरो थ्री सेवन आपका मतलब फॉर्मूला है माइनर कॉर्ड बनाने का, और मेजर कॉर्ड बनाने का फॉर्मूला है जीरो फोर सेवन, ठीक है। तो अभी हम लोग माइनर बना रहे हैं तो जीरो ये हो गया, then one two three, उसके बाद फोर फाइव सिक्स सेवन, तो ये हमारा बन गया एफ शार्प माइनर कॉर्ड। देखिए, ठीक है, आप सुनिए। हीरिए हीरिए, हम सॉरी, हमको पता है हम बहुत ख़राब गा रहे हैं, सह लीजिए सह ही लीजिए, क्या बोल सकते हैं। तो चलिए हमने पहला कॉर्ड बना लिया एफ शार्प माइनर, उसके बाद आता है डी मेजर। अब हीरिए हीरिए, तो यहाँ तक तो हमने लगा दिया क्या F sharp minor one two three four, ठीक है। देखिए यहाँ पे भी चार बीट है, एक बीट, देखिए काला लाइन दिख रहा है, एक बीट, दो बीट, तीन बीट, चार बीट, चार बीट तक हमने ये चला दिया। अब अगला से क्या चलाना है, आ, जो ये अलाप वाला चीज़ हो रहा है, देखिए यहाँ पे आ, तो यहाँ पे हमने लगा देना है डी, ठीक है। तो डी मेजर लगाना है, तो डी सिर्फ लिखा हुआ रहेगा कहीं भी, या फिर एफ लिखा रहेगा, या कुछ भी, सिर्फ एम नहीं लिखा होगा। मान लीजिए जैसे इसके कैसे एफ शार्प माइनर था, एफ शार्प माइनर एक छोटा एम लगा हुआ था, तो जहाँ छोटा एम लग जाए तो वो माइनर कॉर्ड है, और जहाँ सिर्फ वो अकेले खड़ा है ना तो समझ जाइए वो मेजर है, ठीक है। तो अब हमें लगाना है डी मेजर, तो सिंपली क्या करेंगे, डी पे क्लिक कर देंगे पहले, जो रूट नोट है। अब मैंने फॉर्मूला क्या बताया था मेजर कॉर्ड का, तो जीरो फोर सेवन, ठीक है। माइनर का था जीरो थ्री सेवन और मेजर का है जीरो फोर सेवन, तो zero one two three four then five six seven. अब मैं थोड़ा सा फास्ट करूंगा ताकि हमारा समय इसमें बर्बाद ना हो, ये बहुत ही बेसिक है, ठीक है। अगला कॉर्ड हम लोग देख लेते हैं ए, then ए लगा देते हैं। सिंपली अब मैं क्या करूंगा, डी को ही कॉपी करके डी पे ले आया। अब इस डी को हम ए पे शिफ्ट कर देंगे, तो ऊपर के भी तरफ कर सकते हैं। एक कॉर्ड और लगेगा। ओके, अब हमें यहाँ पे ई लगाना है, सिर्फ ई। तो सिंपली मैं ए को ही पकड़ूंगा और इसे ई पे शिफ्ट कर दूंगा यहाँ पे। अब देखते हैं, हीरिए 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 हीरिए, बहुत सिंपल, बहुत इजी। तो हम लोग इस लाइन से शुरू करते हैं। ओके, कॉर्ड्स को तैयार करना। तो हमने क्या किया, पहले कॉर्ड्स बैठा लिया। अब अगला लाइन देखते हैं कि क्या है।
तेरी होके मरा जिंद जान करा।
ओके, सिंपल है ये। तो चलिए हम लोग पहले हम लोग अब नोटिस क्या करने वाले हैं कि इस पहले हमारा कौन कौन सा एलिमेंट्स बज रहा है, ध्यान से सुनेंगे।
हीरिए
बहुत ध्यान से, बहुत बारीकी से सुनिए। देखिए ये प्रोफेशनल कवर सॉन्ग बनाने का मैं आप लोगों को ट्रिक बता रहा हूँ। बारीकी से सुनिए, ईयरफोन्स पे सुनिए, हेडफोन्स पे सुनिए, जिस पे सुनना है सुनिए, बहुत ध्यान से सुनिए कि कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट बज रहे हैं। तो यहाँ देखिए, आप ध्यान देंगे तो
हीरिए हीरिए आ।
पहला हमारा बज रहा है गिटार और दूसरा बज रहा है पैड। अगर आप ध्यान से सुने होगे तो तो मैं पहले क्या करूँगा, इसमें एक गिटार डाल देता हूँ, फ्लेक्स का डाल सकता हूँ, या तो मैं अगर चाहूँ तो अर्टूरिया वाला जो था ना लैब का साउंड, लैब वाला साउंड भी बहुत ही अच्छा है। Let's see labs, ठीक है, ये बिल्कुल फ्री है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने में आपका हो सकता है एक दो जी बी जाए और कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो मैं गिटार, एकॉस्टिक गिटार ले लेता हूँ और मून गिटार ले लेता हूँ। ओके, सिमिलर, थोड़ा सा सिमिलर रहे साउंड, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, सिंपली सुनूंगा फिर से,
हीरी हीरिए हीरिए आ।
कुछ नहीं किया गया है, देखिए बहुत सिंपल है। ध्यान से सुनिए पहले, उसके बाद हम आपको बताएंगे कि क्या किया गया है। गिटार पे पहले फोकस कीजिए,
हीरिए हीरिए आ। हीरी
बहुत सिंपल, बहुत सिंपल। अब क्या करेंगे, सिंपली ये जो कॉर्ड्स हमने बनाया है, ओके, इसे ही हम लोग कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे पहले तो। अब अंदर आएंगे और थोड़ा थोड़ा इसने कुछ नहीं किया है, हल्का हल्का इन्होंने क्या किया, स्लाइड कर दिया है इस तरीके से। ओके, ठीक है, इसे भी थोड़ा घिसका लेते हैं, इसे भी थोड़ा घिसका लेते हैं। हीरिए हीरिए। ओके, अब सिंपली मैं क्या करूँगा, इसे कॉपी कर लूँगा और इसे पैटर्न टू में जाके पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ से मैं इसे कर दूंगा डिलीट। वीडियो को गलती से भी स्किप मत करिएगा, थोड़ा बोरिंग हो सकता है। मैंने क्या बताया था, अच्छी चीज़ें हमेशा बोरिंग होते हैं, बट सीख जाने के बाद पता चलता है कि क्या फ़ायदा है। ओके, तो ये अपना गिटार है, यहाँ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है।
हीरिए हीरिए।
Okay, that's good. हमें इसे एक काम करना चाहिए, ये जो हमारा नीचे वाले ऑक्टेव में इसे हमें पकड़ के एफ शार्प फोर से एफ शार्प फाइव इस पे कर देना चाहिए, यहाँ पे ऊपर कर देना है इस तरीके से। That's good. अब ये ज़्यादा पता चलेगा कि ये क्या है, ठीक है। अब क्या हुआ है यहाँ पे, सुनते फिर से, बार बार सुनना है, बार बार बनाना है, ठीक है, कान को तेज करना है।
हीरिए हीरिए आ।
अब आप ध्यान से सुनोगे तो इसमें पैड्स का साउंड है, तो मैं कुछ नहीं करूँगा, फ्लेक्स ले लूँगा। अब फ्लेक्स में से कोई भी पैड, कोई भी पैड जो आपको मन है, तो मैं अभी यहाँ यूज़ करूँगा वार्म पैड, ठीक है, वार्म पैड भी आप यूज़ कर सकते हो।
ओके, ये अच्छा है। तो सिंपली अब कुछ नहीं करना है, जाना है कॉर्ड्स में ही वापस, ठीक है। इस तरीके से बस इस कॉर्ड्स को कॉपी किए, एक न्यू पैटर्न में गए और यहाँ के वार्म पैड में से आके पेस्ट कर दिए, ठीक है। और थोड़ा सा आप एक काम करो, इन्वर्जन कर दो। जैसे नीचे वाला नोट है इसे फर्स्ट इन्वर्जन कर दो, फर्स्ट इन्वर्जन, सेकंड इन्वर्जन, ये सब मैंने बता रखा है, मैं फिर भी बता देता हूँ। जैसे ही आप सबसे पहले वाले नोट को एक ऑक्टेव ऊपर कर दोगे तब ये फर्स्ट इन्वर्जन हो जाएगा। अगर आप दो ऑक्टेव ऊपर कर दोगे तब वो सेकंड इन्वर्जन हो जाएगा। तीसरा ऑक्टेव ऊपर कर दोगे तो फिर क्या हो जाएगा, फिर से वो सेम कॉर्ड बन जाएगा, बस हाई स्केल में जाके आपका बजेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट ऑक्टेव को, सॉरी मैं इससे क्या करूँगा, बस एक नोट को ऊपर रखूँगा। यहाँ पे भी मैं एक नोट को या तो इसको सेकंड इन्वर्जन कर देता हूँ, सेम एक नोट ऊपर। अच्छा इसे रहने देते हैं, ये ठीक है, इसे ऐसे कर देते हैं और इसे let's see बहुत ऊपर हो जाएगा। चलो ठीक है। अब ये मैंने क्यों किया, ताकि जो नोट्स हैं हमारे सब अगल बगल रहे। अगर वो अगल बगल रहेंगे ना तो बहुत ही खूबसूरत सुनाई देंगे और बहुत ही फ्रेंडली लगेंगे एक दूसरे के साथ, ठीक है। कॉर्ड्स तो वही रहेंगे, बस इन्वर्जन हो गया। अब देखिए मजा, यहाँ अब हम लोग प्ले करके देखते हैं। थोड़ा वॉल्यूम कम, थोड़ा अगर इसका हाइज हम लोग बढ़ा पाए तो। ओके that's good. एक बार सुन लेते हैं फिर से हम लोग।
हीरिए हीरिए
ओके that's good. बस इसका वॉल्यूम कम करना है हमें यहाँ पे। अब यहाँ पे सेम अपना चीज़ आ गया। बस मैं अरिजीत सिंह नहीं हूँ, लेकिन म्यूज़िक वही चलेगा हल्का हल्का। देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। हीरिए हीरिए आ, ना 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 ना, तेरी जो अपना आगे का तेरी दा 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 जो वो चीज़ आएगा अब उसे बनाते हैं हम लोग। तो सुनते हैं एक बार।
हीरिए हीरिए।
ओके यहाँ पे इतना ही है। अब आगे हमारा जो फीमेल वाला पार्ट है उसे देखते हैं।
तेरी होके
अब जैसे ही देखिए यहाँ पे तेरी, जो तेरी बोलती है वहाँ चुटकी का आवाज़ आता है। देखिए ध्यान से सुनिएगा,
तेरी होके मरा,
बस बेस है और बस चुटकी का आवाज़ है, आप इसका फ़ायदा उठा सकते हो। देखो कितना सिंपल है। अब हम लोग क्या करते हैं, सिंपली यहाँ पे एक स्नैप का आवाज़ ले लेते हैं, चुटकी का आवाज़, जो कि आपको एफ एल स्टूडियो में कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा। अगर आप हिप हॉप वाले में देखो ये है ना, लेकिन मैं थोड़ा अच्छा स्नैप यूज़ करूंगा। मेरे पास बहुत सारे सैंपल है जो कि फ्री वाला है, या तो मैं कश्मीर का भी यूज़ कर सकता हूं। तो मैं जो सैंपल पैक यूज़ करूंगा स्नैप के लिए, चुटकी के लिए, उसे मैं यूज़ करूंगा कश्मीर का सैंपल पैक। सुन लेते हैं, ये ले लेते हैं। ओके हमने यहाँ लगा दिया। अब एक बार सुन लेते हैं कि कैसे था।
तेरी होके
ओके तेरी में ये एकदम बंद हो रहा है,
तेरी होके
नहीं नहीं तेरी में बंद नहीं हो रहा है डायरेक्ट।
तेरी ये चीज़ अब यहाँ आना चाहिए, तेरी होके डा। अब कॉर्ड्स एक बार देख लेते क्या बज रहा है। पहला कॉर्ड्स अपना भी वही है, दूसरा कॉर्ड्स भी वही है, बस फ़र्क क्या है दोनों में, ये थोड़ा लंबा चल रहा था, देखोगे वन टू थ्री फोर, ये थोड़ा उसी का जस्ट आधा चल रहा है, वन टू है ना, वन टू, और फिर तुरंत कॉर्ड बदल रहा है, ठीक है।
हो
तो मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। कुछ नहीं करना है, सेम कॉर्ड को जाके पहले तो कॉपी कर लीजिए, ठीक है। कॉपी आपको कर लेना है सेम कॉर्ड इस तरीके से, ठीक है। और अगेन पियानो में लाके पेस्ट कर देंगे। और ये जो चीज़ है जो ये लंबा जा रहा है, ठीक है, इन सब को पकड़ो और आधा कर दो, ठीक है, जस्ट उसका आधा हो गया, ठीक है। आप देखो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, आप कॉर्डिफाई वाला ही वेबसाइट यूज़ करना, उस पर सब कुछ अच्छे से दिया हुआ है लिख के, ठीक है। ये लिखा हुआ है प्रॉपर आपका तैयार है। जैसे पिछला कॉर्ड जो बज रहा था जहाँ पे मेल गा रहा था, वहाँ पे क्या हो रहा था, वन टू थ्री फोर हो रहा था, चार बीट चल रहा था। या जैसे ही फीमेल का लाइन आया तो one two, just third beat पे वो कॉर्ड चेंज हो गया, यानी कि जस्ट आधा, ठीक है। यहाँ पे एक दो तीन चार हो रहा था, यानी कि चार, यहाँ पे एक दो हो रहा है, यानी जस्ट उसका आधा, चार का आधा दो, है ना। तो कुछ नहीं कीजिए, आपको क्या करना था, ऐसा जो था उसे आपने आधा कर देना है और सभी को पकड़ के इस साइड घिसका देना है। ये देखिए इस तरीके से। बहुत लोगों का सवाल रहता है कि सर कॉर्ड्स को कहाँ तक रखें, यहाँ तक खींचे, वहाँ तक खींचे, तो ये वही सब चीज़ है, ठीक है। लेकिन इसके लिए आप सिग्नेचर टाइम के बारे में पढ़ोगे तो ज़्यादा बेहतर है। उसके लिए मैं जल्द से जल्द आऊँगा उस पर, मतलब वीडियो की, ताकि आप लोग को ज़्यादा दिक्कत नहीं आए, ठीक है। तो अब यहाँ पे टेढ़ी वाला लाइन है, अब यहाँ पे हमारा कॉर्ड लग गया। फिलहाल के लिए कॉर्ड्स यहाँ बज नहीं रहा है, ठीक है, अभी हमने फ़िलहाल लगा रखा है। ओके ओके मैं सिंगर नहीं हूँ अगेन। तो अब सिंपली क्या करना है हमें, इससे पहले तो छोटा करो, इतना जगह खा रहा है ये। तो एक बार और सुन लेते हैं कि क्या क्या है इसमें।
तेरी होके मरा जिंद,
धक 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 धक, तो ये इस तरीके से चल रहा था। ये तो पक्का है भैया कि ऐसे चलेगा, धक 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 टक धक धक धक, ठीक है। ये तो ऐसे ही चल रहा है, ठीक है। स्नैप तो इसी तरीके से आपका चल रहा है, चुटकी का जो आवाज़ है। इसका वॉल्यूम थोड़ा कम कर देते हैं। और अगर आप हेडफोन्स में सुनोगे ना तो ये जो स्नैप इन लोगों का जो बज रहा है वो पूरा ही आपका साइड बाय साइड बज रहा है, एक लेफ्ट और राइट, है ना। देखिए ध्यान से सुनिए,
तेरी होके मरा जिंद,
लेफ्ट राइट टाइप का जो बज रहा है। आप तो इसका दो तरीका आप कर सकते हो, या तो इसी को दो बार कॉपी कर दो और एक को लेफ्ट कर दो और एक को राइट कर दो, तब वो ऐसा हो जाएगा। और अगर आप इतना मेहनत नहीं करना चाहते हो तो सिंपली डबल क्लिक करो, यहाँ रूट टू मिक्सर ट्रैक में जाओ, मिक्सर में इसे उठा के लाइए, ठीक है। और यहाँ पे सिंपली एक है स्टीरियो इन्हेंसर, स्टीरियो इन्हेंसर, इसे आप क्लिक करो, राइट क्लिक करो और इसमें आप प्रीसेट लगा दो फॉर स्ट्रिंग्स का। अब देखिए क्या होगा, पहले क्या था, अब ये और वाइड हो गया, है ना, सिंपल इजी। अब यहाँ बेस बनाना है हम लोग। देखिए यहाँ पे बेस बना हुआ है। वीडियो में एकदम टिके रहिए इस तरीके से, अगर आप अभी तक टिके हुए तो बहुत अच्छी बात है। देखिए
तेरी होके मरा,
फिर ढक टक ढक टक टक, लेकिन हमने यहाँ किक नहीं लगाना है, हमें क्या लगाना है यहाँ पे बेस, डा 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 डा। तो सिंपली हम लोग क्या करते हैं, कोई भी एक सिंथ बेस, यहाँ जो बेस का टाइप यूज़ हुआ है वो है सिंथ बेस। Let's see मेरे पास सिंथ बेस है कि नहीं इसमें। हाँ है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। ओहो ये बहुत ज़्यादा है यार। Let's see, अच्छा नहीं होगा तो हम लोग सैम्पल बदलते रहेंगे। अब यहाँ पे सिंपली क्या करना है हमें, पहले तो इसे म्यूट कर देना है, ठीक है। मैं पियानो नहीं बजाना चाहता हूँ यहाँ पे। ओके, अब पहला मैं एफ लगाना है तो मैं नीचे लगाऊंगा यहाँ पे इस तरीके, फिर डी है, थोड़ा और लंबा, इसको आधा रखते हैं। Okay that's good, एक बार और सुन लेते हैं।
तेरी होके मरा जिंद जान
ओके, ये वैसा कुछ बेस नहीं है, मेरे को गलत फहमी हो गया था, और कुछ देख लेते हैं हम लोग। ओके, ये वैसा बेस नहीं है जैसा मैं सोच रहा था, ये सिंपल बेस है। तो आप यहाँ पे काम करो, बू बेस करके एक आता है अपना स्टॉक प्लगइन, आप इसे भी यूज़ कर सकते हो। हाँ यही है, यही है, यही है, सिंपल ये इलेक्ट्रिक गिटार वाला बेस है, ठीक है। अब आप इसमें क्या कर सकते हो, लेयरिंग कर सकते हो, एड ऑन कर सकते हो और ठीक है सिंथ बेस वगैरह को। खैर अभी फ़िलहाल हम लोग इसे कर लेते हैं। तो अब सिंपली हमें इसे क्या करना है, सेम पैटर्न को कॉपी करते चलना है इस तरीके से, इस तरीके से। वाह क्या बात है, हमको लग रहा है कि हम लोग करीब है।
जिंद जान करा तेरी होके होके मरा जिंद जान करा तेरी।
तक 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 वो चल तो वही रहा है ये बार बार। इसे हम लोग सेम कॉपी कर देते हैं यहाँ पे और लास्ट वाले को बस थोड़ा सा वेरिएशन कर देते हैं। ओके, इसे हम लोग ऐसे सिंपल ही छोड़ देते हैं यार। ओके, तो बेस में ये ऐसे ही होगा। तो अब यहाँ पे हम लोग बढ़ाते हैं अब इसके कदम को। तो मैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए पियानो को डिलीट कर रहा हूँ, जो पियानो वाला पार्ट था। अब सुनते हैं कि क्या आ रहा है मेट्रोनोम के साथ।
Okay, that's great. अब इसी को हम लोग कॉपी कर देते हैं आगे की ओर इस तरीके से। That's good. अब एक बार सुनते हैं आगे।
होके मरा जिंद जान करा।
ओके, जैसा मैं सुन पा रहा हूँ इसका जो बेस का साउंड है वो कंप्लीट बेस वाला ही है और मिड और ट्रेबल नहीं है, सिर्फ बूम टाइप का साउंड है इसमें। बेस का ज़्यादा यूज़ किया गया है, तो अब ये अपना बेस ऐसा लगेगा। Okay, that's good. Okay, now
के मरा जिंद जान करा।
अब ये हिचकी का आवाज़ कैसे लाएंगे भाई? आप मुंह से प्रोड्यूस कर सकते हो या तो हो सकता है कश्मीर के सैंपल में कहीं वो चीज़ छुपा हुआ होगा, तो you can use. तो जो वो हिचकी का साउंड है, ठीक है, कोई हिचकी मेरे को मेल कर देना, मैं यहाँ पे डाल दूंगा आपके हिचकी को, ठीक है।
जिंद जान करा।
तो let's see, कुछ है ये पता नहीं किस चीज़ का साउंड है। नहीं यार ये हिचकी का ही साउंड है। आप मेरे को कमेंट करो कि बताओ कि किस चीज़ का साउंड है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या सीन है, जैसे ही ये फीमेल वोकल ख़त्म हो जाता है वैसे ही अपना आ जाता है किक का साउंड।
जान करा।
बढ़िया बढ़िया। अब क्या सीन हो रहा है यहाँ पे, ये चीज़ अगेन एंड अगेन कॉपी हो गया, जो हीरिए हीरिए वाला चीज़ था ये आगे की ओर आ चुका है, ठीक है। हाँ। <laughs> ओके, तो यहाँ पे वो हिचकी वाला साउंड है, माइंड में भी वही चीज़ आ रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सिंपली जैसे ही अब हमारा स्टार्ट हो रहा है तो कुछ तो यहाँ ड्रॉप देना है, उसको हम लोग डालेंगे ड्रॉप। पहले हम लोग किक डिज़ाइन कर लेते हैं, तो हम लोग कोई भी एक किक ले लेते हैं, तो चेस्ट किक वगैरह या कोई भी kick as your wish, kick तो किक है, थोड़ा प्यारा लेना लेकिन। तो ये हमने किक ले लिया। अब सिंपली देखो किक कैसे चल रहा है इसमें, ध्यान से।
जान करा।
किक आपका चार स्टेप में चल रहा है, लाइक this. मैं गा नहीं पा रहा यार एक्चुअल सुर जो है इस गाने का। कोई बात नहीं भैया, कोई गा के दे दो, मैं उसका मिक्सिंग मास्टरिंग कर दूंगा यहाँ पे, ठीक है। ओके, तो ये हमने लगा दिया पहले ये, और हमें लगाना है अब स्नैप भी। स्नैप को भी हम लोग कॉपी कर देते हैं इस तरीके से, like this on the second root, second आपका क्या बोलते हैं इसको, बीट। ओके, सेकंड बीट पे अब ये कुछ ऐसा आएगा।
ओके, अब हम लोग को क्या करना है, सिंपली यहाँ पे जो अपने बेस बना रखा है तो इसी बेस को कंटिन्यू करेंगे इस जगह पे, ठीक है, पैटर्न वन वाले में। तो कॉर्ड्स अपना सेम होगा और बेस भी सेम होगा, तो सिंपली ये हमें कॉपी करके लाना होगा उस बेस के एक पैटर्न को। तो इस वाले पार्ट को हम लोग कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। हाँ, यही चीज़ है, यही चीज़ है, कंफर्म यही चीज़ है। अब सिंपली क्या करना है, इसके रूट नोट पे लाके इसे आपको पेस्ट कर देना है इस तरीके से। एंड एंड जादू तेरी नज़र। ओके, अब इसे हम लोग कॉपी करके एक न्यू वाले पैटर्न पे जाएंगे और पेस्ट कर देंगे। और ये देखो यहाँ पे छूट गया, इसे भी हम लोग कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इसे हम लोग पेस्ट कर देंगे। नाउ एक बार गाते हैं हल्का सा। हीरिए हीरिए सॉरी यार, फिर बेसुर हो रहा है ना, कोई नहीं। मैं यहाँ पे अगर आप लोग बोलोगे ऐका पहले डाल दूंगा क्योंकि ये बहुत सही जा रहा है। ये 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 जो मैं चाह रहा हूँ ना कि कुछ अपने माउथ से क्रिएट कर दूँ यहाँ पे, क्योंकि ये वाइब आ रहा है उस चीज़ का। तो कोई नहीं, मैं क्या करूँगा, one two three four recording start, boom, इसे बंद करो भैया। अब इसके बाद something like this, one two three four. <laughs> ये थोड़ा फनी है यार, बहुत ज़्यादा फनी है ये, ये वाला चीज़। I know मैं सेव नहीं कर पाया, बट कोई नहीं है, आ, जो भी चीज़ है। हाँ, let do this, on करो। और ये जो आ, ये बार ये थोड़ा सा मतलब अपना एस्थेटिक टाइप का हो गया, थोड़ा सा देसी वाला टच आ गया यार, हिचकी लग नहीं रहा है। चलो कोई बात नहीं, इसे थोड़ा सा प्रोग्राम कर देते हैं, रूट टू कर देते हैं और इसमें एक डालते हैं ब्लड ओवर ड्राइव। ओके, हम इसमें सक्सेसफुल नहीं हो पा रहे हैं, कोई भेजो हिचकी के आवाज़ को भैया। चलो अब देखते हैं, लार्ज हॉल कर देते हैं एक बार हिचकी को। ओके, I know उस चीज़ में हम थोड़ा सा हार गए, हम हार गए इस चीज़ में हार गए, कोई बात नहीं, बाकी सब चीज़ सही जा रहा है। और कमेंट ज़रूर करना, बताना किस चीज़ का आवाज़ है, हिचकी का आवाज़ है यार, कोई इंस्ट्रूमेंट का आवाज़ है, या तो हो सकता है किसी और चीज़ का भी आवाज़ हो, परकशन वगैरह का, ठीक है। एक बार और सुनते हैं यार, ये मेरे को मतलब क्या बोले, मतलब अपने तरफ अट्रैक्ट कर लिया ये चीज़।
करा।
करा।
ये तो आ, ये तो हिचकी है, लेकिन वो रिवर्स में कुछ लिया है उसने, ठीक है। खैर कोई नहीं, हम लोग इस पर फोकस करते हैं मेन लीड पे। अब
हीरिए हीरिए
एक क्लैप का यूज़ किया इन्होंने। अब यहाँ पे I think we should have to do one thing कि आ, एक क्लैप डाल दो सबसे पहले तो। Clap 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 clap, I want clap. ताली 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 बजाओ। कहाँ पे, कहाँ से लाओ क्लैप का sound? Where is the clap का साउंड? ये रहा। अब एक नेचुरल हैंड क्लैप ले लेते हैं। ओके, आप इसकी जगह पे एक regular clap, classic is good. मैं इसे यहाँ पे ये लगा देता हूँ, इसके वॉल्यूम को कम कर दूंगा बस। Now see, तेरी, ओके लाइक this, boom. ऐसे हमारा हुआ अभी कवर सॉन्ग। जो हमारा जो रियल में जो गाना है ये ऐसा ही साउंड करता है, almost similar, almost similar, it's almost like ninety to ninety five percent ये चीज़ सिमिलर है। तो कितने कम एलिमेंट्स में हमने इसे किया यार, हम बहुत अच्छा लग रहा है ये चीज़। मैं एक बार इसमें एकापेला डालूंगा, ठीक है। और इस गाने को डाउनलोड करके रख लीजिएगा जिसका भी आपको एकापेला चाहिए। मैंने पहले भी बहुत ट्यूटोरियल्स में बना रखा है, बट अभी आपको बस कुछ ही दिन तक इस चीज़ का स्ट्रगल है। वेबसाइट पे जाके थोड़े समय में एफ एल स्टूडियो के अंदर ये चीज़ आ जाएगा कि वोकल को अलग, म्यूज़िक को अलग आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ड्रॉप कर लेते हैं, तो ये रहा। सो, जब तक ये हो रहा है तब तक थोड़ा सा हम लोग बात कर लेते हैं मेरे ऑनलाइन क्लास की। मेरा ऑनलाइन क्लास चल रहा है। If you want to learn from me personally, आप सीखना चाहते हो, आप सीरियस हो अपने म्यूज़िक करियर को लेके कि नहीं मेरे को म्यूज़िक फील्ड में ही आगे बढ़ना है, then आप मेरे से सीख सकते हो। प्रोफेशनल कोर्स तैयार मैंने कर रखा है। तो सिंपली अभी जो आपको यहाँ पे नंबर शो कर रहा है, इस नंबर पे आप डी एम करो। सिंपली आपको व्हाट्सएप पे जाना है, ठीक है। इस कोर्स की फीस मैंने भी बहुत कम कर दी है, बहुत कम। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। डाउनलोड दिया का पहला, सिंपली इसे हमने डाउनलोड कर लेना है। और बहुत लोग बोलते हैं कितना फीस है, तो फिफ्टी थाउजेंड, पचास हज़ार रुपये फीस है इसका, ठीक है। लेकिन मैं गारंटी लेता हूँ कि जब भी आप इसमें मतलब ज्वाइन करोगे तो मैं आपकी करियर बिल्डअप की गारंटी देता हूँ। ओके, यहाँ पे गाना डाउनलोड हो गया है। अब सिंपली मैं इसे पकड़ के यहाँ पे ले आऊँगा। अब करते हैं जादू। जादू कहाँ है हीरिए वाला पार्ट? Let's see,
हीरिए
इसे लगा के देखते हैं। I know इस पर कॉपीराइट भयंकर मारेगा मेरे को, क्योंकि मैंने पिच शिफ्ट वगैरह कुछ भी नहीं किया है। लाइक this, volume कम।
तेरी होके मरा जिंद जान करा, होके मरा जिंद जान करा।
हीरिए हीरिए आ।
बूम। तो ऐसे तैयार आप कर सकते हो एक प्रोफेशनल कवर सॉन्ग। आपने देखा होगा मैंने कितने बारीकी से छोटे छोटे चीज़ को पकड़ के बनाया है। जब भी हम कवर सॉन्ग बनाए तो उसका जो पैटर्न चल रहा है, उसका जो रिदम चल रहा है, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम रहे। साउंड जो लोग पहले से सुन चुके हैं, उन्हें जिस साउंड की आदत हो चुकी है, जो उनके माइंड में सेट है कि हाँ ये गाना वायरल है इस साउंड से, ऐसा वो टोन है, आप वैसा ही आप कवर कर सको, ताकि आप भी जब गा के उसे रिलीज़ करो तो आपका भी गाना वायरल हो सके। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अब अपने अगले वीडियो में। तो अगर मुझसे कोई गलती हो गई होगी तो प्लीज़ मुझे उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा। मैं उम्मीद करूंगा कि मुझसे जो भी गलती हुई है आप मुझे कमेंट में या तो मुझे मैसेज में बताओगे ज़रूर कि मुझसे क्या गलती हुई है, ताकि मैं उसे अगली बार आगे के वीडियो में सुधार सकूँ। ठीक है, तो यहाँ पे आपको गूगल फॉर्म का एक लिंक मिलेगा। सिंपली आपको क्या करना है, गूगल फॉर्म का लिंक भरना है। जैसे ही मेरा दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएगा वैसे ही आपको मिलने वाला है गिफ्ट हमारे तरफ से। चलिए मिलते हैं अब अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.